बलिवुड के मसूर सिंगा सिंगितकार बापी लहडी का 16 फर्वारी को मुंबाई के प्रिटी क्यार हस्पातल में निदन गया वो 79 साल के थे बता जा रहा है कि बापी लहडी फिछले काफी समय से बिमार चार रहे थे फिचले साल बापी दा को कोरोना वायरस भी हो था उनिस्तो आसी और नबबाई दसक में भारत में डिस्को संगीत को लग फ्रिया वानने वाले बापी का अहे मुद्ध हो था बापी दा का चन 17 नमंबर 1952 को पस्चिम मंगाल के जलपाई गुरी में वह था था बापी लाइरी ने अपने अलग अंदाज की वज़ा से फिल्म इंडस्ट्री में अपने अलग पहचान मना थी लोगों के वीच उनके पहचान एक ऐसे संगित का की है जो हमेशा सोने के अबुसनों से लज़े रह देते उनने अपने सफर के दोरान के हिट गाने गए थे बापी लाइरी का बॉली ओड का पहला रोफिस्टार सिंगर भी गाल जाता है उनको दो संतन थे बभी लाइरी 1980 और 1990 के तसक में बर्दत, डिस्कोर अंसर, नमक हलाल, सरावी, डांस डांस, कमांडो, साहेब, गेंग लिडर, सैलाव जैसी फिल्मी, साइड ड्रेक के साथ लोग प्रियो होगे थे उन्होंने अमर संगीत, आसा ओ भलवासा, अमर तुमी, अमर प्रेम, मंदीरा, बदनाम, रक्तो लेखा, प्रियो जैसी, बंगाली क्रिमों में घीड गाने थे उनका आखरी वल्योर गना भंकस 2020 के फिल्म वागी 3 के लिए था, बिग बॉस 15 में आखरी वार इसकिन पर वो नजर आये थे पापी लाहरी का अस्री नाप अलोकेश लाहरी था, पापी लाहरी का जन कलकता में सास्त्रिय संगीत की संब्रित परंपरा वाले परिवार में गुआ था उनके पीता अम्रेस लाहरी एक प्रसीद बंगाली गया पे और उनके माँ वंसरी लाहरी एक संगीत कार और गयगा थी जो सास्त्रिय संगीत और स्वाम संगीत के पारंगेत थे वैं उनकी एक लोती संतान थे बापी लेकर निदन पर फिल्म मेकर ओसक पंडित ने ट्विट किया है कि और उखिस्टार बापी लाहरी जी के निदन के बारे में सुनकर इस्तब्दू बिसपास नहीं हो रहा है कि मेरा पडल सी अब नहीं रहा आपका संगीत हमेशा हमारे दिलों में रहेगा वही देश के प्रधान मंत्री नरंद्र मोदी ने ट्विट कर गायक और सिंगतकार बापी ताकि लिदन पर दुख जताया पियम मोदी ने अपनी ट्विट में लिखा बापी लहरी जी का संगीत सर्वांगीन था और बीवित भवनाओं को खुशूरती से वक्त करता था उन के लिदन से में दुखी